NTPC Faridabad and Chief Minister's Good Governance Associates Program presents Board Results Improvement Initiative with Star Teachers of Faridabad.
Hello बच्चों, मैं अंजना बहल, प्रवक्ता रसायन विज्ञान। आज आप सभी को हरियाणा बोर्ड के सत्र 2017 में विज्ञान के पेपर में पूछे गए खंड बा रसायन विज्ञान में पूछा गया सत्रहवां प्रश्न समझाऊँगी। जो सतवां प्रश्न था वह छह अंकों का था और प्रश्न इस प्रकार से था, कार्बन यौगिकों की नाम पद्धति। ये प्रश्न छह अंकों का पूछा गया। आप बड़े ही ध्यान से ये प्रश्न समझेंगे ताकि इससे संबंधित और भी प्रश्न अगर पूछा जाए तो आप उसे आसानी से कर सकें। अब हम इसे समझेंगे कार्बन यौगिकों की नाम पद्धति। हमें बताना है यहाँ पर कि कार्बन यौगिकों का नामकरण किस प्रकार किया जाता है। तो कार्बन यौगिकों के नामों का आधार कार्बन की संख्या पर आधारित होता है, जिसमें फंक्शनल ग्रुप की प्रकृति के अनुसार पूर्व लगन जिसे हम प्रीफिक्स या अनुलगन जिसे हम सफिक्स के द्वारा संशोधित करते हैं। दोबारा से समझेंगे कि कार्बन यौगिकों का नाम का जो आधार है वह है कार्बन की संख्या। अब कार्बन की संख्या क्या-क्या हो सकती है? एक, दो, तीन, चार, पाँच या उससे भी ज्यादा। जो भी उसमें फंक्शनल ग्रुप लगा होगा उसके आधार पर हम इस्तेमाल करते हैं पूर्व लगन या अनुलगन। अब हम नामकरण सीखेंगे। पहला पॉइंट है हमारा, यौगिकों में कार्बन परमाणुओं की संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे पहले आप देखेंगे कि जो भी आपको यौगिक दिया है उसमें कार्बन परमाणुओं की संख्या कितनी है। अगर कार्बन परमाणु की संख्या एक है तो एक के लिए हम यूज करते हैं मीथ, दो है तो दो के लिए हम ईथ, तीन है तीन के लिए प्रॉप, चार है ब्यूट, पांच के लिए हम पेंट, ऐसे ही छह के लिए हम हेक्स। अगर इसके आधार पर हम देखें तो एक कार्बन वाला मीथेन, दो कार्बन वाला इथेन, तीन कार्बन वाला प्रोपेन, चार कार्बन वाला ब्यूटेन तथा पांच कार्बन वाला पेंटेन कहलाएगा। अब हम देखेंगे कि उस कार्बन यौगिक में कौन सा फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है और फंक्शनल ग्रुप के आधार पर ही हम देखेंगे कि हमें पूर्व लगन लगाना है या अनुलगन लगाना है।
तीसरा पॉइंट, कार्बन श्रृंखला के अंत का, जो भी कार्बन की आपकी श्रृंखला है उसके अंत का ई हटाकर, जो उसके अंत में ई आ रहा होगा उसको हटाकर हम वहां पर अनुलगन जोड़ देते हैं। जैसे कि अगर हमारे पास वो तीन कार्बन का है तो वो हुआ प्रोपेन। प्रोपेन में से हम ई हटा देंगे और उसकी जगह हम जो भी हमारा फंक्शनल ग्रुप है उसका अनुलगन जोड़ देंगे। फोर्थ पॉइंट, असंतृप्त कार्बन श्रृंखला वालों में जिनमें कि द्विबंध या त्रिबंध होता है, द्विबंध वालों में अनुलगन हम इस्तेमाल करते हैं एन, तथा त्रिबंध वालों में जो हम अनुलगन इस्तेमाल करते हैं वो होता है आइन। अब हम देखेंगे कि जो भी हमारे फंक्शनल ग्रुप हैं उनके क्या अनुलगन या पूर्व लगन होते हैं। सबसे पहले हम लेंगे हैलोजन। हैलोजन में आपका आता है F C L B R I. इनको हमेशा पूर्व लगन की तरह इस्तेमाल करते हैं। एफ के लिए फ्लोरो, सी एल के लिए क्लोरो, बी आर के लिए ब्रोमो तथा आई के लिए आइडो पूर्व लगन लगाए जाते हैं, जो कि कार्बन श्रृंखला से पूर्व लगाए जाते हैं। इसके अलावा जितने भी बाकी फंक्शनल ग्रुप हैं, जैसे कि एल्कोहल, उसका अनुलगन है ऑल, एल्डिहाइड उसका अनुलगन है अल, कार्बोक्सिलिक अम्ल उसका अनुलगन है ओइक एसिड, सी ओ कीटोन है, कीटोन का अनुलगन है ऑन, डबल बॉन्ड वाले यानी कि द्विबंध वाले मैंने आपको बताया इन, और त्रिबंध वाले उनके लिए मैंने आपको बताया आइन। अब जब भी आपको कोई भी दिया हो कार्बन यौगिक, आप देखिए उसमें कितने कार्बन हैं। जैसे जो भी आपको कार्बन यौगिक दिया है उसके अंदर वहां पर हैं आपके तीन कार्बन, तो तीन कार्बन के आधार पर अगर वो उसके अंदर OH लगा हुआ है तो वो कहलाएगा प्रोपेनॉल, अगर उसमें CHO लगा हुआ है तो प्रोपेनल, अगर उसमें COOH लगा है तो प्रोपेनोइक अम्ल, अगर उसके अंदर बीच में CO लगा है तो प्रोपेनॉन।
अगर उसमें द्विबंध है तो प्रोपीन, अगर उसमें त्रिबंध है तो वो कहलाएगा प्रोपाइन। तो इस तरह से हम कार्बन यौगिकों का नामकरण कर सकते हैं। धन्यवाद।